हेलो व्यूवर्स, Rasoi Ka Anand channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए paneer pasanda की रेसिपी लेके आई हूँ। सबसे पहले कुकर में हम डेढ़ ग्लास पानी डालेंगे। उसमें तीन प्याज मैं मोटे मोटे चॉप करके डाल रही हूँ और तीन चम्मच तरबूज के बीज डाल रही हूँ। इसके बाद एक तेज़पत्ता डाल रही हूँ, एक मोटी इलायची डाल रहे हैं इसमें, दो हरी मिर्ची डाल रहे हैं। ये हरी मिर्ची बहुत ज़्यादा तीखी है। तीन लौंग डाल रही हूँ मैं और पाँच से छः लौंग के क्लोव्स डाल गार्लिक के क्लोव्स डाले हैं मैंने। आधा चम्मच नमक और वन फोर्थ चम्मच हल्दी डालकर इसको मिक्स करेंगे और कुकर को बंद कर देंगे। एक विसल आएगी तो हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको लो हीट पर रखेंगे और जैसे ही इसकी स्टीम अपने आप रिलीज़ होगी तब इसको खोलकर मिक्सी में मैश करके Gravy को छान लेंगे। मैंने चार छोटी इलायची ली है और काजू और बादाम को बारीक बारीक इस तरह से चॉप कर लेना है। बहुत बारीक चॉप करना है क्योंकि इसकी फिलिंग हम अपने पनीर के सैंडविच के अंदर करेंगे। मैंने 300 ग्राम पनीर लिया है, इसको मैं इस तरह से काट लूँगी जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके स्क्वायर पीसेस काटने के बाद एक एक पीस को मैं इस तरह से तीन पोर्शन में डिवाइड करूँगी। इसके अंदर हम फिलिंग करेंगे और इसके एक सैंडविच बनाएंगे पनीर के। इस तरह से काटने के बाद मैं पनीर को थोड़ा सा पनीर को क्रश कर लूँगी। उसमें पिसी हुई ये छोटी इलायची डाली है, थोड़ा सा नमक डालेंगे, काली मिर्ची और वन फोर्थ चम्मच chaat masala डालेंगे। थोड़ा सा काला नमक भी मैं इसमें डाल रही हूँ और चार चम्मच काजू और बादाम जो हमने पीस कर चॉप करके रखे हैं वो इसमें ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ डालेंगे। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको इस तरह से पनीर का एक स्लाइस लेंगे, उसके ऊपर इसको इस तरह से लगाएंगे और उसके ऊपर पनीर का दूसरा टुकड़ा लगा के एक सैंडविच की तरह इसको जॉइन कर देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस तरह से सारे सैंडविचेस बना लेंगे हम पनीर के। अब मैं दो चम्मच मैदे को दो से तीन चम्मच पानी डालकर घोल लूँगी और एक स्लरी बना लूँगी और थोड़ा सा सूखा मैदा ले लेंगे एक प्लेट में। इस तरह से चारों तरफ से डिप करते हुए हम पनीर के सैंडविच को स्लरी में डालेंगे। उसके बाद चारों तरफ से ड्राई मैदा में इसको इस तरह से हम कोट कर लेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। इस तरह से हम सब सैंडविच तैयार कर लेंगे। अब एक तवे पर मैं दो चम्मच देसी घी डालकर पनीर के सैंडविचेस को दोनों तरफ से हल्का सा सौते करेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करना है। जैसे जैसे इसका कलर चेंज होता जाएगा, हल्का हल्का दोनों तरफ से हम इसको निकाल लेंगे। व्यूवर्स, अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती हैं तो please like, share और subscribe करिए। इस तरह से हम सारे सैंडविचेस तैयार करके रख लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे। इसके अंदर मैं आधा चम्मच देगी मिर्च डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप एक चम्मच भी डाल सकते हैं। इसके अंदर मैं एक बड़ा चम्मच गार्लिक पाउडर डाल रही हूँ। वन फोर्थ चम्मच हल्दी डाली है मैंने। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें हम, हमने जो अपनी प्योरी बना के छान के रखी है उसको डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको हिलाते हुए पका लेना है। इसमें मैं दो से तीन चम्मच दही के फेंट कर डाल रही हूँ और दो चम्मच घर की मलाई डाल रही हूँ, जो इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देती है। इस तरह से लगातार चलाते हुए हम इसे पकाएंगे। जैसे ही इसमें एक बॉयल आएगा, इसको ढक के दो मिनट के लिए पकाएंगे लो हीट पर। जैसे ही तब तक हम अपने सैंडविचेस की कटिंग कर लेते हैं। इस तरह से ट्रायंगल शेप में मैंने इसको काट लिया है। आप देख सकते हैं इसकी फिलिंग कितनी अच्छी हुई है। अब हम एक फ्लैट डिश में अपने पनीर पसंदा को अरेंज करेंगे। डिश के अंदर मैं देखिए हमारी Gravy एक, एकदम अच्छी तरह से तैयार हो गई है। कितना अच्छा इसने कलर भी बहुत अच्छा आया है और बहुत अच्छा ऑयल रिलीज़ किया है। इस तरह से फ्लैट डिश में मैं पनीर पसंदा को अरेंज करूंगी। इसके ऊपर हरा धनिया से इसको गार्निश करेंगे और इसको सर्व करेंगे। इसे खाइए, इसका आनंद लीजिए। धन्यवाद।